तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं एक ख़राब Emergency light को Repair करने वाला हूं। इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम सबसे पहले आपको दिखा देता हूं। देखिए ऑन करने पर ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए कहीं पर ये जल रहा है और कहीं पर नहीं जल रहा है, यानी कि ये झपझप सा हो रहा है। देखिए अभी ऑफ करता हूँ, अब ऑन करता हूँ तो ये, ये देखिए अभी ये देखिए इस तरीके से कहीं कहीं पर ये जल रहा है और कहीं पर नहीं जल पा रहा है। ये जो प्रॉब्लम है इसका क्या सॉल्यूशन होगा और ये बटन से ही प्रॉब्लम रहेगी तो बटन को किस तरीके से ठीक किया जाएगा आज मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो जी चलिए सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ये देखिए अभी और जला था, ओपन हो चुका है। इसके अंदर लेड एसिड बैटरी लगी हुई है। ये, ये जो इमरजेंसी टॉर्च है वैसे पुरानी मॉडल में ही ये लेड एसिड बैटरी आता था। इसमें पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है। देखिए अभी हिलाने पर ये जल रहा है, बट ये देखिए कभी-कभी ये बंद हो जा रहा है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। इसमें बी टेन के यानी कि टेन किलो ओम का एक प्रीसेट, अ, कहें या रेजिस्टेंस कहें या वेरिएबल रेजिस्टेंस कहें या टोन कहें, ये लगा हुआ है। इसको हमने पहले देख लेना है कि खराबी किस में से है। ये सर्किट हमने बाहर निकाल लिया है और सबसे पहले तो हम यहाँ पर ए, एक ट्वीजर की हेल्प से या चिमटी की हेल्प से इसको शॉर्ट करके देखेंगे कि प्रॉब्लम आखिर है कहाँ से। तो यहाँ पर पहले हम इसकी बैटरी का वोल्टेज चेक करते हैं। बैटरी के अंदर 3.9 वोल्ट अभी है, यानी कि वोल्टेज भी इसमें सही है, लेकिन ये क्यों नहीं जल रही है, इसका क्या रीज़न है हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये देखिए कहीं कहीं पर जल रहा है और कहीं पर ये नहीं जल रहा है। तो देखते हैं क्या कारण है इसका। पहले इसमें शॉर्ट करके देखते हैं, कुछ भी नहीं, अभी भी नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखिए दिक्कत असल में यहाँ से है। ये जो पोटेंशियोमीटर है इसमें डबल फंक्शन दिया गया है। पहला फंक्शन इसको देखिए ऑन ऑफ करने का फंक्शन है, उसके बाद ये इसको धीरे धीरे इसकी लाइट को बढ़ाने का है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, मे बी ये ऑलरेडी Repair भी हुआ है, तो यहाँ पर मे बी इसका जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है वो ख़राब हो चुका है, तो इसकी वजह से शॉर्ट किया गया है। बट यहाँ पर जो ऑन ऑफ वाला सिस्टम है वो यहाँ पर ख़राब हुआ है। तो ऑन ऑफ वाला जो सिस्टम ख़राब हुआ है, आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए ध्यान से देखिए, ये पॉइंट हल्का सा यहाँ से टूटा हुआ है। ये देखिए हल्का सा ये यहाँ पर क्रैक हुआ है, जिसकी वजह से कभी जल रहा है और कभी नहीं जल रहा है। तो उसका एक पॉइंट यहाँ पर क्रैक हुआ है। देखिए इसी को आज हम पहले जोड़ेंगे, उसके बाद हम इसको चला के आपको दिखाएंगे। सबसे पहले मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ, क्योंकि सोल्डरिंग करते वक्त ये सर्किट ऑन नहीं होना चाहिए। देखिए तो यहाँ पर एक पॉइंट ही टूटा हुआ है, इसको हम थोड़ा स्क्रैच करके सही तरीके से उसको जोड़ते हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट टूटा था, इसको मैंने जोड़ लिया है। अब चलिए इसको हम आपको चला के दिखाते हैं। ये रही टॉर्च और इसको हम ऑन करते हैं। देखिए ये ऑन ऑफ हो रहा है। अब यहाँ पर इसकी लाइट देखिए, एक आ, यहाँ पर इसका डिमर ख़राब हो चुका है। असल में यहाँ पर जो पोटेंशियोमीटर है ये भी इंटरनली ख़राब हो चुका है, तो उसको शॉर्ट किया गया, बट ये ऑन ऑफ यहीं से होगा। अब यहाँ पर इसमें दो फंक्शन है। फंक्शन ये है कि एक तो इसको ऑन ऑफ करने का फंक्शन इसमें दिया गया है, दूसरा है कि इसकी लाइट को बढ़ाने वाला। अब यहाँ पर क्या है कि ये ऑन तो हो रहा है, लेकिन इसकी लाइट जो बढ़ना और घटना वाला सिस्टम है वो उसका ये ख़राब होने की वजह से ऐसा हो रहा है। हालांकि ये शॉर्ट करके इसकी लाइट को यहाँ से मैक्सिमम कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास इस तरीके का कोई पोटेंशियोमीटर नहीं है जिसमें डबल फंक्शन हो, ऑन ऑफ वाला और इस तरीके का। तो हम इसी को लगे रहने देंगे। बस इसमें जो खराबी इसमें स्विच की आ रही थी उसको हमने ठीक कर दिया है। देखिए प्रॉपरली ठीक कर दिया है। अभी ना बैटरी में वोल्टेज भी कम है, इस वजह से ये लाइट डिम आ रही है। ठीक है, ये लाइट डिम आ रही है। अभी इसको ऑन करते हैं तो बैटरी का वोल्टेज देखते हैं कितना, ये काफ़ी ड्रॉप हो गया है। देखिए ऑन करते ही काफ़ी ड्रॉप हो गया है बैटरी का वोल्टेज, क्योंकि ये जो है ना लाइट इसमें चार्ज भी नहीं हुआ। और दूसरी चीज़ है, यहाँ पर जब हमने देखा तो ये जो चार्जिंग पॉइंट का पीछे वाला हिस्सा था वो भी यहाँ पर टूटा हुआ है, यानी कि ये देखिए ये टूटा हुआ है, ये अपनी जगह से हट गया है। तो उसको भी हम यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे फटाक से, यानी कि जो जो खराबी है वो हम यहाँ पर ठीक करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर इसको भी हमने फिक्स कर लिया है।
देखिए तो चलिए अब मैं इसको पैक कर लेता हूँ। यहाँ पर सर्किट और बैटरी को सही तरीके से पैक कर लिया है और इसको हम यहाँ पर इसके ऊपर इस तरीके से रख कर सारे स्क्रू वगैरह कस लेते हैं। और यहाँ पर जैसे इसको लगा के रखा था वैसे हम फिक्स कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए ऑन हो रहा है प्रॉपरली, ऑफ हो रहा है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ। यहाँ पर सोल्डरिंग टूटने की वजह से ऐसा हो रहा था, किसी किसी में स्विच भी खराब हो सकता है, तो स्विच खराब हो तो डाल सकते हैं। अगर ये नहीं मिल रहा है तो दो पॉइंट्स वहाँ से उठा के ऑन ऑफ वाला स्विच साइड में S P S T switch लगा सकते हैं। तो चलिए अब इसको पैक कर लेता हूँ। वीडियो अच्छी लगी लाइक करके शेयर कर लेना। Thank you so much watching this video.